जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ से क्वेश्चन नंबर छत्तीस से कि निषाद बांसुरी की रचना विधा क्या है? कहानी है, संस्मरण है, रेखा चित्र या ललित निबंध है? आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएंगे क्या होगा इसका सही आंसर। तो निषाद बांसुरी की रचना विधा है आपका यहाँ पर ललित निबंध, विकल्प नंबर डी सही आंसर होगा। विकल्प नंबर डी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सैंतीस क्या पूछा गया है? देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस पूछा गया है कि प्रिय नीलकंठी तथा निषाद बांसुरी किसके निबंध संग्रह है? रमेश चंद्र शाह, कुबेरनाथ राय, विद्यानिवास मिश्र या श्री राम परिहार। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सैंतीस का विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? तो आपका सही आंसर है सी, यानी कि कुबेरनाथ राय आपका राइट आंसर। देखिए जो क्वेश्चन है आपके किसी न किसी एग्जाम में जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा, टीजीटी, पीजीटी, यूकेएलटी में पूछे गए, ये आपकी ओल्ड परीक्षा में पूछे गए, पिछली परीक्षा में पूछे गए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर आपका अड़तीस क्या पूछा गया है यहाँ पर कि केवल छह निबंध लिखकर निम्नलिखित में से किस लेखक ने हिंदी जगत में ख्याति अर्जित की है? तो वह कौन है जिन्होंने केवल छह निबंध लिखे हैं और हिंदी जगत में ख्याति अर्जित की है? तो वह पूर्ण सिंह है। कौन है? पूर्ण सिंह है, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यूकेएलटी में एक क्वेश्चन जो है एलटी ग्रेड में क्वेश्चन पूछा गया है आपका। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हिंदी साहित्य में सरदार पूर्ण सिंह की ख्याति किस रूप में है? एक आलोचक के रूप में, एक निबंधकार के रूप में, एक नाटककार के रूप में या एक व्यंग्यकार के रूप में? तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का आपका सही आंसर होगा एक निबंधकार के रूप में, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प number C right answer. Question number चालीस क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर चालीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है, देख लेते हैं, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर चालीस। सरदार पूर्ण सिंह की, सरदार पूर्ण सिंह विख्यात हैं। तो ये क्वेश्चन फिर से डबल हो गया है, निबंध के रूप में, निबंधकार के रूप में ये व्याख्यात हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका इकतालीस पूछा है, मजदूरी और प्रेम शीर्षक निबंध के लेखक की एक रचना है, तो कौन सी रचना है? साहित्य की महत्ता, मेरी जन्मभूमि, आचरण की सभ्यता या बंजारा मन। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर बी, यानी कि आचरण की सभ्यता आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका बयालीस पूछा गया है, आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक कौन है?
तो ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आचरण की सभ्यता ये जो निबंध के लेखक हैं वह कौन है? तो आपका राइट आंसर है अध्यापक पूर्ण सिंह। अध्यापक पूर्ण सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी राइट आंसर आपका यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, इनमें से कौन सा निबंध अध्यापक पूर्ण सिंह का नहीं है? आचरण की सभ्यता, गेहूं और गुलाब, प्रेम और मजदूरी और प्रेम, कन्यादान। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का आपका जो सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर सी यानी कि गेहूं और गुलाब। गेहूं और गुलाब आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प number C right answer. Question number चवालीस क्या पूछा है? तो क्वेश्चन नंबर चवालीस आपसे पूछा है विक्रमोर्वशी की मूल कथा शीर्ष नामक निबंध के लेखक कौन है? इस निबंध के लेखक आपको यहाँ पर बताना है, बताइए इस निबंध के लेखक कौन है। चार विकल्प आपके दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका चवालीस और चवालीस का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक चंद्रधर शर्मा गुलेरी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। गुलेरी जी की इसके जो है निबंध के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर पैंतालीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है, देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। क्या पूछा है? मारे सी मोही कुंठाव एवं कछुआ धर्म निबंध के लेखक कौन हैं? इनके लेखक आपको यहाँ पर बताना है। ये निबंध है और इसके जो लेखक हैं वह कौन है? तो पैंतालीस का आपका जो सही आंसर है सी राइट आंसर है चंद्रधर शर्मा गुलेरी। चंद्रधर शर्मा गुलेरी यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। किस प्रकार के निबंधों में समास शैली प्रयुक्त होती है? तो समास शैली प्रयुक्त होती है निबंधों में, तो किस प्रकार की निबंधों में? भावात्मक, वर्णात्मक, विवरणात्मक या विचारात्मक। तो आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है पीजीटी में पूछा गया है। ये क्वेश्चन जैसे ए भी आपका पूछा गया है, ए भी पूछा गया है और आपका सही आंसर है डी यानी कि विचारात्मक जो निबंध होते हैं इनमें समास शैली प्रयुक्त होती है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो सैंतालीस पूछा गया है, क्या पूछा है? किस प्रकार के निबंधों में बुद्धि तत्व प्रमुख होता है? बुद्धि तत्व होता है प्रमुख किस प्रकार के निबंधों में? भावात्मक, विवरणात्मक, वर्णात्मक या विचारात्मक। तो ये पीजीटी में पूछा गया 2015 में ये क्वेश्चन और आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का आपका डी यानी कि विचारात्मक। विचारात्मक निबंधों में बुद्धि तत्व प्रमुख होता है, तो विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका 48 यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है? तो 48वां जो क्वेश्चन है वह नहीं है, यहाँ पर आपके आ गए नाटक और एकांकी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो नाटक और एकांकी से संबंधित महत्वपूर्ण फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या पूछा है? संभवामि युगे युगे नाटक के रचयिता कौन है? इसके रचयिता आपके लिए बताना है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? तो बिल्कुल सही आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि जी जे हरिजीत आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर ए आपका राइट आंसर। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर दो क्या पूछा है? इनमें से नांग बोडस द्वारा लिखित नाटक कौन सा है? खूबसूरत बहू या यमगाथा या योर्स फे, फेथफुली या अमृत पुत्र।
क्वेश्चन नंबर दो है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर दो का वह विकल्प नंबर एक यानी कि खूबसूरत बहू आपका सही आंसर है। खूबसूरत बहू आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन आपसे पूछा है, नाटक और नाटककार की दृष्टि से एक युग्म यहाँ पर असत्य दिया गया है, वह युग्म अशुद्ध युग्म है, वह कौन सा युग्म जो है यहाँ पर अशुद्ध है। तो क्वेश्चन नंबर तीन में आपके लिए यहाँ पर अशुद्ध युग्म पहचानना है, तो वह युग्म है विकल्प नंबर डी, आषाढ़ का एक दिन, ये सुरेंद्र वर्मा ये जो है अशुद्ध है, तो विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर। आषाढ़ का एक दिन जो है ये नाटक है और इसके जो नाटककार हैं वह मोहन राकेश हैं, मोहन राकेश। और उन्नीस सौ उनसठ में इसे सर्वश्रेष्ठ नाटक के, के संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चार पूछा है, खालिस्तान हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक है, तो खालिस्तान यानी कि कौन सा हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक है, तो क्वेश्चन नंबर चार का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक आनंद रघुनंदन। आनंद रघुनंदन विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार का विकल्प नंबर ए। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर पाँच आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच ए है, बाबू तोताराम ने जोसेफ एडिसन के नाटक कैटो का अनुवाद किस नाम से किया है? रहस्य कथा, गुप्तचर या कृतांत या केज you like at. तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा कि जो बाबू तोताराम है इन्होंने एडिसन का जो नाटक है कैटो, इसका अनुवाद किया है किस नाम से? वृतांत। वृतांत यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, वृतांत राइट आंसर होगा। जयशंकर प्रसाद की करुणालय का नाट्य रूप क्या है? एकांकी, ऐतिहासिक नाटक, प्रतीकात्मक नाटक या गीति नाट्य। तो क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर आपका जो यहाँ पर होगा वह विकल्प नंबर डी राइट आंसर है, यानी कि गीति नाट्य आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर बताया है। क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा गया है यहाँ पर, जयशंकर प्रसाद के नाटकों का सही क्रम बताना है। तो सही क्रम में कौन सा वह क्रम होगा जो सही है जयशंकर प्रसाद के नाटकों में? 2015 में केंद्रीय दिल्ली केंद्रीय विद्यालय पीजीटी परीक्षा में ये पूछा गया था और आपका बी राइट आंसर है। सबसे पहले देखिए क्रम में आता है विशाखा, अजातशत्रु, कामना और स्कंदगुप्त, ये जो है इस प्रकार आपका क्रम यहाँ पर सही आंसर जो बी है वह राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर आठ पूछा है जन्मेजय का नागयज्ञ, ये इसके लेखक आपको बताना है, इसके लेखक कौन है क्वेश्चन नंबर आठ में बताना है, बताइए। पंत है, प्रसाद, निराला, हरिऔध। क्वेश्चन नंबर आठ है और आठ का सही आंसर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा, यानी कि प्रसाद। प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही प्रसाद जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नौ पूछा गया है कि हिंदी में क्या पूछा, हिंदी में गीति नाट्य परंपरा की प्रथम रचना और उसके रचनाकार हैं, यहाँ पर बताना है। तो हिंदी में गीति नाट्य परंपरा की प्रथम रचना कौन सी और उसके रचनाकार कौन है? तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक करुणालय।
और इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। 2010 में टीजीटी में ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर आपका 10 पूछा है, हिंदी का सर्वप्रथम गीति नाट्य कौन सा है? तो अब भी पढ़ा, करुणालय आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, करुणालय। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है ग्यारह, जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित गीति नाट्य कौन सा है? राजश्री है, करुणालय है, विशाखा है या फिर ध्रुव स्वामिनी है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है ग्यारह का, वह विकल्प नंबर सी यानी कि करुणालय आपका सही आंसर होगा। करुणालय आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है? बताइए। ध्रुव स्वामिनी है, रुक्मणी परिणय है या कृष्णार्जुन युद्ध है या प्रेमलोक? तो क्वेश्चन नंबर बारह का आपका जो सही आंसर है, बारह का राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही 2010 में पूछा गया है, ध्रुव स्वामिनी आपका सही आंसर है। ये क्वेश्चन 2010 में पूछा गया है, ध्रुव स्वामिनी राइट आंसर है। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तेरह क्या पूछा है, ध्रुव स्वामिनी नाटक किसने लिखा? तो देखिए वही क्वेश्चन आपसे पूछा गया, घुमा के आपका पूछा गया है, ये 2009 में पूछा गया था और ये 2010 में पूछा गया है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी जयशंकर प्रसाद आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौदह देख लेते हैं क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर चौदह। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा है, कुमार यह मृत्यु और निर्वासन का मुख्य निर्वासन का सुख यह तुम अकेले ही लोगे, यह नहीं हो सकता। ये नाटक की पंक्ति है, यानी कि किस नाटक की ये पंक्ति है, आपको वह नाटक बताना है, कौन सा वह नाटक है जिसकी ये पंक्ति है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा विकल्प नंबर डी ध्रुव स्वामिनी। ध्रुव स्वामिनी यानी कि विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह पूछा है कि वीरता जब भागती है तो अपने पीछे राजनीति के छल छिद्र की धूल उड़ाती है। उपरोक्त कथन प्रसाद की किस नाटक का है? अजातशत्रु, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या ध्रुव स्वामिनी? तो पंद्रह का आपका जो सही आंसर है पंद्रह का, वह आपका विकल्प नंबर यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर डी यानी कि ध्रुव स्वामिनी आपका यहाँ पर सही आंसर है। ध्रुव स्वामिनी विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। ये क्वेश्चन पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका। और क्वेश्चन नंबर आपका सोलह पूछा है, अलका जयशंकर प्रसाद के किस नाटक की पात्र हैं? अलका, अलका बताना है, ये जो है जयशंकर प्रसाद जी के नाटक की पात्र हैं। तो ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त, विशाख या चंद्रगुप्त। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का आपका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर डी यानी कि चंद्रगुप्त आपका सही आंसर होगा। चंद्रगुप्त आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही, चंद्रगुप्त आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर डी। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। खालिस्तान चंद्रगुप्त नाटक की नायिका हैं अलका या मालविका, कल्याणी या कॉर्नेलिया। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह है, महत्वपूर्ण है और इसका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर सत्रह का विकल्प नंबर डी कॉर्नेलिया। कॉर्नेलिया आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही।
क्वेश्चन नंबर अठारह क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर अठारह आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से एक जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नाटक नहीं है। अजातशत्रु, ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त या तितली। क्वेश्चन नंबर अठारह में बताना है तो अठारह का आपका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर डी, यानी कि तितली आपका सही आंसर होगा। तितली जो है जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित उपन्यास माना जाता है, ये आपका नाटक नहीं माना जाता है, तो ये आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नहीं है? तो स्कंदगुप्त या करबला, चंद्रगुप्त या ध्रुव स्वामिनी। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन, सी राइट आंसर है करबला। करबला आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। करबला जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर होगा। ये नाटक नहीं है, ये जो है जयशंकर प्रसाद का नाटक नहीं है। करबला प्रेमचंद द्वारा सन 1924 ईस्वी में लिखा गया है ये। और प्रेमचंद्र ने केवल तीन नाटकों की रचना की है, संग्राम, करबला और प्रेम और बेदी। क्वेश्चन आपका यहाँ पर जो बीसवा क्वेश्चन पूछा गया है भाई, क्या पूछा गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, यहाँ पर पूछा निम्नलिखित में से कौन सा नाटक प्रसाद का नहीं है। नहीं पूछा है आपसे, यहाँ पर बीस में आपको नहीं बताना है, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर होगा नहीं में आपका यहाँ पर राइट आंसर बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी सिंदूर की होली आपका सही आंसर है। प्रसाद जी का नहीं है, ये लक्ष्मी नारायण मिश्र का है। लक्ष्मी नारायण मिश्र का नाटक है सिंदूर की होली। कल्प कल्पांतर है, कल्पांतर खालिस्तान है, काव्य नाटक है, महाकाव्य है, गीति नाट्य है, खंड काव्य है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। कल्पांतर खालिस्तान है तो आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा, यानी कि गीति नाट्य। गीति नाट्य कल्पांतर गिरजा कुमार माथुर कृति गीति नाट्य है जो सैद्धांतिक और सूचना परक होने के कारण रचनात्मक नहीं बन सका है। क्वेश्चन नंबर आपका बाईस पूछा है, मुद्रा राक्षस नाटक का नायक कौन है? तो इसके नायक आपके लिए बताना है, इसके नायक कौन है? मुद्रा राक्षस नाटक जो है इसके नायक बताना है। तो बाईस का आपका जो सही आंसर है वह आपका सी चाणक्य। चाणक्य आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। चाणक्य जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस पूछा है, एक और द्रोणाचार्य किसकी नाट्यकृति है? सुरेंद्र वर्मा, शंकर शेष, लक्ष्मी नारायण लाल या भीष्म साहनी। तो तेईस का आपका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर। देखिए एलटी ग्रेड में पूछा गया 2018 में शंकर शेष, एक और द्रोणाचार्य किसकी नाट्यकृति है? तो ये शंकर शेष की नाट्यकृति है और 1977 इसका प्रकाशन है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आपका जो अगला क्या पूछा गया है भाई देख लेते हैं। चौबीसवा क्वेश्चन, चंद्रावली नाटिका के लेखक हैं, तो इसके लेखक बताना है। क्वेश्चन नंबर चौबीस का सही आंसर क्या होगा?
भारतेंदु हरिश्चंद्र या लक्ष्मी नारायण लाल या लक्ष्मी नारायण मिश्र या इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। और क्वेश्चन नंबर 25 क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर 25 है, इनमें से कौन सा भारतेंदु जी द्वारा अनुदित नाटक है? अनुदित पूछा है आपसे, अनुदित, अनुदित में बताना है कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 25 और 25 का सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि विद्या सुंदर। विद्या सुंदर आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।